हेलो बच्चों, आज हम करेंगे differences between annelids, annelids and arthropods. ठीक है, अब पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंस देखो, जो annelids हैं उनकी जो अपेंडेजेस यानी कि लेग्स अनजॉइंटेड होती हैं और जो arthropods हैं उनकी अपेंडेजेस जॉइंटेड होती हैं। ये डायग्राम के साथ आपको ज़्यादा क्लैरिफाई हो जाएगा। देखो बेटा, ये एक प्रॉन है। प्रॉन क्या है? Arthropod है। अब इसकी लेग्स आप देखो कैसी हैं, जॉइंटेड हैं, जैसे हमारी एल्बो रीजन में जॉइंट होता है, इसकी अपेंडेजेस में बहुत सारे जॉइंट्स आपको विजिबल होंगे। तो प्रॉन एक arthropod है और लेग्स जॉइंटेड हैं। एक और arthropod देख लो, क्रैब देख लो, क्रैब की भी जॉइंटेड लेग्स हैं। लेग्स के बीच में आपको जॉइंट्स नज़र आ रहे हैं, ये एक जॉइंट, ये एक जॉइंट, ये देखो जॉइंट है ना। तो so many joints are there. ठीक है, आप देखते हैं हम एक, आ, नीरिस का एग्जाम्पल लेते हैं। नीरिस क्या है? नीरिस एक एनिलिड है। नीरिस में क्या प्रेजेंट है? पैरापोडिया प्रेजेंट है। अब ये पैरापोडिया देखो कैसी अपेंडेजेस है, स्मॉल सी अपेंडेजेस हैं और बिना जॉइंट्स के हैं। तो एक जो एनिलिड है उसके पास या तो के, केटे आर there या पैरापोडिया होते हैं। ये अपेंडेजेस की मदद से वो, अ, चलते हैं और ये बिना जॉइंट्स के होते हैं। ठीक है, इनकी लेग्स में, इनके अपेंडेजेस में कोई जॉइंट्स नहीं होते, राइट। तो आर्थ्रोपोडा का मतलब ही है वो एनिमल्स जिनकी जॉइंटेड लेग्स या अपेंडेजेस होती हैं। ठीक है, अब चलिए सेकंड पॉइंट ऑफ डिफरेंस देखते हैं हम। Annelids का क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। क्लोज्ड मतलब कि उनमें ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड फ्लो करेगा। ठीक है, ब्लड कहाँ फ्लो करेगा? इनसाइड ब्लड वेसल्स। इसीलिए इनका annelids का क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है, जबकि arthropods का ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है। ओपन से क्या मतलब है? ओपन होता है जब ब्लड वेसल्स एब्सेंट होंगी। एब्सेंट होगी तो क्या प्रेजेंट है उनमें? ओपन स्पेसेस या साइनसेस प्रेजेंट है, इनके अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम arthropods में और क्लोज्ड annelids में है।
तीसरा पॉइंट ऑफ डिफरेंस, annelids का, annelids ट्रू सीलोम होती है, annelids में ट्रू सीलोमेट्स होते हैं ये, और जबकि arthropods जो होते हैं उनमें बॉडी कैविटीज होती हैं जिनके अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है, तो इनको आप हीमोसील, इनकी जो सीलोम होती है उसको हीमोसील कहते हैं। इनमें ट्रू सील, सीलोम नहीं प्रेजेंट है। अब सीलोम होती कहाँ है बेटा प्रेजेंट? देखो आपको मैं, सीलोम प्रेजेंट होती है बॉडी वॉल, बॉडी वॉल और एलिमेंट्री कैनाल के बीच में प्रेजेंट, एलिमेंट्री कैनाल के बीच में सीलोम होती है, राइट। अब ट्री, ट्रू सीलोमेट्स यानी कि annelids, ट्रू सीलोमेट्स क्यों कहा जाता है इनको? क्योंकि इनकी जो सीलोम है, coelom is lined by epithelial mesodermal cells, epithelial mesodermal cells, ठीक है, एपिथेलियल मेसोडर्मल सेल्स, इनकी सीलोम को लाइन करते हैं, इसीलिए इनको कहते हैं ट्रू सीलोमेट्स। जबकि जो annelids हैं, annelids, वो, उनके ट्रू सीलोमेट्स हैं, जबकि आपके arthropods हैं उनमें क्या प्रेजेंट है? हीमोसील। हीमोसील वो होती है जिसमें बॉडी कैविटीज प्रेजेंट होती हैं, बॉडी कैविटीज, और इन कैविटीज के अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है, ठीक है, इसीलिए ये arthropods में, अम, हीमोसील होती है और annelids ट्रू सीलोमेट्स होते हैं, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम वाले। नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस है annelids में एक्सोस्केलेटन जो है काइटिनस एक्सोस्केलेटन एब्सेंट होता है, जबकि arthropods का जो एक्सोस्केलेटन है वो काइटिन का बना होता है। काइटिनस एक्सोस्केलेटन मतलब टफ एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट है arthropods में, annelids में नहीं है। उसके बाद एक्सक्रीटरी ऑर्गन का डिफरेंस, एक्सक्रीटरी ऑर्गन annelids में नेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है और arthropods में या तो ग्रीन ग्लैंड्स होते हैं या मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स होते हैं, ठीक है। उसके बाद six point of difference, sensory system. Sensory system देखो, जो annelids हैं उनका इतना ज़्यादा डेवलप्ड नहीं होता, लेस डेवलप्ड होता है सेंसरी सिस्टम, और जो arthropods हैं उनका वेल डेवलप्ड सेंसरी सिस्टम है। आप वो भी आपको डायग्राम की मदद से हम दिखाते हैं।
ये देखिए, ये एक प्रॉन है। प्रॉन में देखो कितना वेल डेवलप्ड सेंसरी सिस्टम है, इतने लॉन्ग एंटीने प्रेजेंट है, ये दिख रहे हैं आपको? यहाँ पे भी देखिए, तो ये एंटीने हैं, क्या है ये? Well developed antennae, sensory system है ये arthropods का, जो कि वेल डेवलप्ड है। जबकि आप, अ, एक, अ, एनिलिड का देखिए, एनिलिड में क्या है? स्मॉल सी टेंटेकल्स या ये पैल्प प्रेजेंट है, टेंटेकल या पैल्प। तो ये well developed sensory system absent है annelids में, और जबकि arthropods में, arthropods में it is well developed sensory system. ये देखिए, वेल डेवलप्ड सेंसरी सिस्टम है arthropods का, ठीक है। उसके बाद लोकोमोटरी ऑर्गन्स, अब मैंने आपको डायग्राम में बता दिया था, annelids में पैरापोडिया या केटे हैं, और जो arthropods हैं उनमें लेग्स होती हैं या विंग्स भी प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल annelids का एक कॉमन एग्जाम्पल है अर्थवॉर्म, और दूसरा आप नीरीज कर लें याद। और arthropods के common example cockroach, crab, prawn, centipede, millipede, ठीक है, even but butterfly is also an arthropod, ठीक है। तो अब मैं आप अपना वीडियो यहीं पे एंड कर रही हूँ। अगर आपको पसंद आया तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, have a good day. और अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई स्पेशल वीडियो आपके लिए डालूं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। Thank you बच्चों।